नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आ गया है और वो ऑर्डर कह रहा है कि जो कार्बन डेटिंग होने वाली थी, अभी दरअसल क्या है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि ज्ञानवापी जो मस्जिद है उसके अंदर वो जो आकृति मिली है, गोल आकृति, जिसको शिवलिंग होने का दावा किया जा रहा है, उसकी कार्बन डेटिंग की जाए। और सिर्फ इतना ही नहीं, धीरे से ये आदेश भी कर दिया गया था कि पूरे परिसर की कार्बन डेटिंग की जाए। जब आप किसी जगह की कार्बन डेटिंग का आदेश देते हैं तो आप अप्रत्यक्ष रूप से उसको विवाद में घोषित कर देते हैं कि भाई इसकी मिल्कियत और इसका अधिकार किसी भी तरह से विवादित है, मतलब अभी ये फाइनल नहीं है कि ये इनका ही है। लेकिन कार्बन डेटिंग क्या संभव है? कार्बन डेटिंग होती क्या है? क्या कार्बन डेटिंग से डेटिंग से आप तारीख पता लगा सकते हैं? आज इस पे बात करेंगे। हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि इस हाई कोर्ट के आदेश से किसी भी पक्ष को क्या कुछ मिल सकता है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अभी हाजिर होता हूँ। इस आदेश से अगर कोई फ़र्क पड़ा है तो वो फ़र्क ये पड़ा है कि जो ज्ञानवापी मस्जिद है उसके ऊपर सवाल खड़े हो गए हैं। हालांकि ज्ञानवापी मस्जिद के मामले में एक पहले से कानून है जो बाबरी मस्जिद के बाद बना था कि एक तय समय सीमा से पहले के कोई भी मामले में अगर कोई ये मंदिर थी, मस्जिद था वगैरह वगैरह है तो उसमें यथास्थिति रखी जाएगी, उसको खोदा नहीं जाएगा। लेकिन भाई लोग मान नहीं रहे हैं, तो कार्बन डेटिंग पे रहते हैं। उससे आपको हाई कोर्ट साहब ने जो आदेश दिया उसका भी मतलब समझ में आ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट का मतलब भी समझ में आ जाएगा और कार्बन डेटिंग के ज़रिए किसी को कुछ मिलने वाला ये भी समझ में आ जाएगा। तो पहले हम ये समझें कि ये कार्बन डेटिंग होती क्या है। दो शब्द हैं, कार्बन और डेट। डेटिंग मतलब वाली डेटिंग नहीं है जो आप समझ रहे हैं। तो इसमें क्या है कि कार्बन, जो भी कार्बन आपके पास है उसकी उम्र क्या है ये पता लग जाता है कार्बन डेटिंग में। कैसे पता लगेगा? पता ऐसा लगेगा कि आप हैं, मैं हूं, पेड़ है, पक्षी है या कोई भी और चीज़ जिस जो जीवित है, जीवित है या जीवित थी, उसके अंदर कार्बन निश्चित पाया जाता है। जैसे मैं सांस ले रहा हूं तो मेरे अंदर कार्बन आता है और मेरे पास से कार्बन जाता है। जैसे पौधा है, पौधा कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, ऑक्सीजन निकाल देता है, उसके बाद बहुत सारा कार्बन इकट्ठा हो जाता है। फिर मैं बकरी हूँ मान लीजिए, तो मैं गया, मैंने उसका पत्ता खाया, तो जो वो कार्बन है वो मेरे अंदर आ गया।
फिर जब मैं, और वो मेरे अंदर जमा होता चला गया। जब आप चीनी वीनी खाते हैं, ये भी एक तरह से जो है वो कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है, इसमें भी कार्बन है। तो जब आप एक्सरसाइज करते हैं, दूसरी चीज़ें करते हैं, तो आपकी सांस के साथ कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा निकलती है, तो वो कार्बन जो निकल रहा है वो आपके शरीर की चर्बी और दूसरी चीज़ें हवा में बदल के निकल रही हैं। आपका वजन जो कम होता है एक्सरसाइज करने से इसीलिए होता है। आपके अंदर की चर्बी पानी में बदल के निकलती है और कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन बन के सांस के साथ निकलते हैं। जब आप मेहनत करते हैं तो जो वजन कम होता है आपका, वो आपकी चर्बी के कार्बन में बदलने से होता है और पानी में बदलने से होता है। ये मैं आपको बता दूं, कर चर्बी कहीं से निकलती नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि ये खा लो तो चर्बी नीचे से निकल जाएगी, कुछ लोग कहते हैं पसीना बन के निकल जाएगी। ना, पसीना निकलेगी और सांस के ज़रिए कार्बन की फॉर्म में निकलेगी। खैर, ये विषय से थोड़ा दूर भटक गए। ज्ञान जब दिमाग में आता है तो बता देना चाहिए, जिसको नहीं पता उसको पता लग जाता है। तो अब जो है कार्बन हमारे सबके शरीर के अंदर है। हमारा शरीर जो बना हुआ है वो कार्बन से बना हुआ है, उसमें कार्बन एक बड़ा कंपोनेंट है। इसी तरह से पेड़ पौधों में भी कार्बन बड़ा कंपोनेंट है, जंगल में भी कंपोनेंट है, पशु पक्षियों में, सब में। अब क्या हुआ कि आपने कहीं पे की खुदाई, अब उसके अंदर कोई हड्डी निकली, या हड्डी तो चलो ठीक है, नई चीज़ है, आपको अंदर हीरा मिला या आपको अंदर कोयला मिला या तेल मिला। अब ये डायनासोर की हड्डी मिली है, ये कितने साल पुरानी है ये जानना है, तो आप कैसे जानेंगे? आपको कार्बन डेटिंग करनी पड़ेगी। तो कार्बन डेटिंग कैसे करेंगे? कार्बन डेटिंग को समझने के लिए पहले आप ये समझिए कि जो कार्बन है उसकी एक हाफ लाइफ होती है, जो होती है 5730 साल। अब हाफ लाइफ क्या होती है? जितने भी रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं जो विकिरण छोड़ते हैं, जो अपने आसपास ऊर्जा छोड़ रहे होते हैं, उन सब की लाइफ एक समय के बाद आधी होती जाती है। जो आप दवा खाते हैं उसकी भी हाफ लाइफ होती है। जिस दवा की हाफ लाइफ छः घंटे है तो डॉक्टर कहेगा छः घंटे बाद फिर ले लेना भैया एक गोली, या दिन में तीन बार खाना है क्योंकि हाफ लाइफ है, दो बार खाना है तो आपके ब्लड में उतनी दवा कम हो जाएगी, तो उसको टॉप अप करने के लिए दवा दे रहा है। कई दवाएं आपने देखा होगा पहले दिन दो गोली खाना, दूसरे दिन से एक एक खाना। तो जो आपके शरीर के अंदर जो भी चीज़ें हैं, दुनिया की हर चीज़ की आधी आधा जीवन होता जा रहा है। तो कार्बन जो होता है उसकी, उसका भी जो लाइफ है, आधी लाइफ खत्म हो जाती है कितने साल बाद? 5730 साल बाद।
तो अगर आपका कार्बन का विकिरण, अच्छा, जिस दिन आपकी, आपकी जीवन लीला समाप्त हुई, या आप हमारी छोड़ दीजिए, पेड़ की हो गई, जीवन लीला समाप्त हो गई, जिस दिन वो ज़मीन में गड़ गया या जिस दिन उस डायनासोर की जीवन लीला समाप्त हुई, उस दिन उसके अंदर ना तो नया कार्बन जाएगा ना बाहर जाएगा। तो आज की तारीख में वो जो कार्बन आइसोटॉप है, अब आइसोटॉप कार्बन में भी कई आइसोटॉप होते हैं, कार्बन 12, 13, 14 ऐसे होता है। तो जो 14 है, 14, वो 14 वाला जो कार्बन है उसके परीक्षण से डॉक्टर जो वैज्ञानिक है पता कर लेते हैं कि इस कार्बन को कितने साल हुए होंगे, इसकी जो लाइफ कितनी बची हुई है, कि लाइफ बदलती है तो उसके रूप में परिवर्तन होता है। तो आप सोचिए कि 5700 साल के आसपास से 5730 साल जो कार्बन की हाफ लाइफ है, तो अगर 5000 उस कार्बन की लाइफ आधी, आधा उसके अंदर परिवर्तन आ चुका है, आधा खत्म हो चुका है कार्बन, कार्बन, तो वो समझ लेगा कि इसको 5730 साल हो गए। फिर इसका आधा होने में भी उसको 5730 साल लगेंगे, उसका आधा होने में भी 5730 साल लगेंगे। हाफ लाइफ का फंडा यही होता है। ये परमाणु जो, जितने भी चीज़ें होते हैं, एक्सरे मशीन में जो लगा होता है, इन सब की हाफ लाइफ होती है। जितने भी चीज़ें रेडियो एक्टिव चीज़ें हैं, जो परमाणु इस्तेमाल हो रहा था उसकी भी हाफ लाइफ होती है। खैर, तो जो जब आपने जो निकाली डायनासोर की हड्डी, जब आप उसका कार्बन चेक करते हैं तो उससे पता चल जाता है कि ये कितना है। कुल मिला के पचास हज़ार साल तक का आप पता लगा सकते हैं, उसके बाद कार्बन ख़त्म हो जाएगा कि ये आदमी या ये जो हड्डी डायनासोर की मिली इसकी लाइफ कितनी है। अब आ जाते हैं हम अपने वाले मस्जिद पर और उस फुहारा या शिवलिंग जो आप कहें उस पर। अब उसकी हाफ लाइफ पता लगानी है आपको। पहली शर्त, क्या वो किसी ऑर्गेनिक वस्तु से बना है, क्या वो उस चट्टान से बना हुआ है जो चट्टान किसी कार्बनिक वस्तु से बनी है, जैसे कि कोयले की चट्टान, जैसे कि हीरा हो। अगर वो किसी ऑर्गेनिक यानी जीवित पदार्थ के जीवाश्म समझ लीजिए, या जो उसके अवशेष हैं, या आप उसको, अगर वो कभी जीवित था, मान लीजिए एक हाथी था, दब गया है, कार्बन बन गया है, एक जंगल था पूरा, वो दब गया किसी तो भूकंप आने से या किसी चीज़ों से, और कई साल से वो पेड़ उसके अंदर दबा हुआ है, तो उसकी कार्बन डेटिंग से अगर वो चट्टान में तब्दील हो गया है तो आप पता लगा सकते हैं कि ये चट्टान कितने साल पुरानी है।
लेकिन ऐसा ज़्यादातर मामलों में नहीं होता है। और जो पत्थर होते हैं वो कार्बनिक किसी ऑर्गेनिक जिसको कहते हैं उस चीज़ से बने हुए नहीं होते हैं, तो उनकी हाफ लाइफ आप पता नहीं लगा सकते हैं। इसलिए वैज्ञानिक तरीके से किसी इमारत की आप कार्बन डेटिंग नहीं कर सकते हैं। दूसरा फैक्टर और भी है, मान लीजिए कि वो जो फुहारा है वो कोयले का बना हुआ है और वो कोयले का बना हुआ फुहारा भी है और कार्बन डेटिंग आपने की और आपने पता लगाया कि ये पाँच हजार साल पुराना कोयला है, तो उससे ये पता नहीं चलेगा वो कब बना है, उससे ये पता चल जाएगा कि ये पत्थर कितना पुराना है। ये पत्थर किसी ऑर्गेनिक चीज़ का अगर बना भी हुआ है तो आप ये पता लगा लेंगे कि ये पत्थर पाँच हज़ार साल पुराना है, लेकिन पहाड़ से कब खोदा गया, इस पत्थर को मूर्ति में कब बदला गया, इस पत्थर से आकृति कब बनाई गई, इसकी तारीख कार्बन डेटिंग से पता नहीं लगती है। इसलिए ये कार्बन डेटिंग शब्द जो बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा में यूज हुआ राम जन्मभूमि आंदोलन के बाद से, और सारे व्हाट्सएप वालों ने उसको, उस वक्त व्हाट्सएप नहीं होता था तब भी रिपीट करना शुरू कर दिया, उसकी बातें करनी शुरू कर दी, वो कोई तरीका नहीं है जिससे कि आप किसी इमारत की, किसी मंदिर मस्जिद की कोई उम्र पता कर सकें। असंभव है ये विज्ञान के हिसाब से। लोग दोहराए जा रहे हैं कार्बन डेटिंग, और दुर्भाग्य से देखिए आप कोर्ट में लोग चले गए, कोर्ट ने भी ऑर्डर कर दिया। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास चीज़ों की एज पता लगाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन इमारत कैसे बनी, क्या हुआ, ये कोई आसान काम नहीं है। और जब पर्टिकुलर आपको एक ऑब्जेक्ट का पता करना हो तो ये सिर्फ विवादों को खींचना, रायते को फैलाना, पहले उसके अंदर कुछ और श्रृंगार गौरी क्या वो पूजा वूजा की मांग की गई, उसके बाद सर्वे करने घुस गए, वहाँ पे एक आकृति ढूंढ ली, अब उस आकृति पे विवाद, अब उस विवाद के ऊपर विवाद, और इस तरह से इसको खींचते जाएंगे और धीरे धीरे करके ज्ञानवापी का मसला खड़ा हो जाएगा। फिर कोई सरकार में आएगा, उसको लगेगा लाखों करोड़ों वोट मिलने वाले हैं, यहाँ पे कुछ बनवा देता हूँ। भाई किस्मतें बदल जाती हैं लोगों की, पार्टियों की। ऐसा इशारा करते हुए देखा मैंने, ऐसे करके फोटो होर्डिंग लगे हुए थे, इतनी सीटें भी मिली थी। आवाज़ देखिए, तो जहाँ राजनीति इन्वॉल्व हो तो, लेकिन बहरहाल हम अगर टॉपिक पर रहें तो कार्बन डेटिंग के ज़रिए आप पता नहीं लगा सकते कौन सी इमारत कितनी पुरानी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।